आप देख रहे हैं livelagatar, मैं हूं अरुण कुमार। अभी हम गढ़वा जिला मुख्यालय से लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर दूर यानी नीलांबर पीताम्बर जो सहोदर भाई थे, स्वतंत्रता सेनानी, यानी कि जो अंग्रेजों से लड़ाई कर लोहा मनवाने का जो काम किया, जो शहीद हो गए, उनके हम गांव में आए हुए हैं, यानी उनके वंशज यहाँ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि ये क्षेत्र यानी कि भंडरिया प्रखंड के ये सनिया गांव है, चीमो सनिया बोलते हैं इसको। और यहाँ पे अभी भी मूलभूत सुविधाएं मुहैया नहीं है, यानी कि सरकार के द्वारा मिलने वाली कोई भी सुविधाएं यहाँ नहीं मिलती है। अभी भी उनके वंशज लगभग एक किलोमीटर की दूरी तय कर अपने पीने के लिए पानी लेने जाया करते हैं। ऐसे में हमारे साथ हैं, हम बात भी करेंगे और जानेंगे क्या कहते हैं। लेकिन उससे पहले हम और बता दें कि यहाँ पे ना बिजली पहुँची है, न यहाँ पानी पहुँची है, न यहाँ पे इंदिरा आवास मिली है। तो ऐसे में कह सकते हैं आप कि मूलभूत सुविधाएं जो समुचित मिलनी चाहिए वो आज भी नहीं मिली है। सरकार चाहे लाख वादा कर ले, लेकिन विकास की धारा अभी तक यहाँ तक नहीं पहुँची है। यानी कह सकते हैं आपकी जो आदर्श ग्राम बनाने की आ, लगातार घोषणाएं होती रही है हर सरकार में कि आदर्श ग्राम बनाना है, आ, जो भी स्वतंत्रता सेनानी हैं उन लोगों को, पूर्वजों को, यानी कि उनके घर के आसपास या उनके घर को आ, आदर्श ग्राम बनाना है, लेकिन वो सपना अब अधूरा होता हुआ दिख रहा है। अगर वहीं हम बात करें तो कुछ दिन पूर्व यानी कि कुछ साल दो हज़ार इक्कीस में डूब क्षेत्र भी घोषित हुआ है। अब यहाँ से ये लोग को उल्टा कह सकते हैं कि अलग कहीं ले विस्थापित करने के लिए योजनाएं बनाई जा रही है। तो ऐसे में उनके वंशज हैं, जानते हैं, बात करते हैं कि क्या कहते हैं वो। कैमरामैन को बोलेंगे और नज़दीक आ जाइए। कौन है आप उनके?
हम तो उनके यहाँ हम हमार पिता हमार देवनाथ सिंह।
हम्म
हाँ हम आ, आजा परपाजा था वो पहले।
हम्म हम्म
परपाजा राजा हुआ।
अच्छा।
आजा से बाप हुआ।
हम्म
बाप से आब नहीं और पितिया आ काका पितिया सब ने था।
अच्छा, क्या आप लोग को अब तक सुविधा मिल पाई? स्वतंत्रता सेनानी के वंशज हैं आप,
तो भाई हमने के तो जिए खाए ला सुविधा चाहिए।
अब तक क्या मिलता है सरकार के द्वारा आपको? बिजली मिलती है?
कहा नहीं कहा कुछ मिलल बा।
पानी कहाँ से, कितना दूर से पानी लाते हैं?
अरे पानी तो दो कोस कुछ भर में नानते हैं।
दो कोस,
कहा है तो अब वहाँ नदी पानी तो नहीं।
एक
एक एक किलोमीटर।
एक किलोमीटर।
हाँ।
अच्छा, बिजली
बिजली है ये नहीं है।
कैसे आप ये करते हैं, रोशनी रात में कैसे?
अरे माटी चल में ढिबरी छिबरी बार के कैसे गुजर कर रहे हैं।
अच्छा, आवास वगैरह, इंदिरा आवास वगैरह कुछ भी?
इंदिरा आवास नहीं है कुछ।
अच्छा
और डॉक्टर है नहीं है वो सुई दवाई करे मरे लागेला तो नहीं कहीं जाके मरीला चाहे कुछ होइला।
अच्छा अच्छा,
कुछ भी नहीं है तो का का गलती कहती
क्या चाहते हैं आप?
तो हमन के सब व्यवस्था
सरकार से क्या अपील करना चाहेंगे?
सरकार के जब जब हम बच्चा तो व्यवस्था कीजिए।
अच्छा अच्छा,
हैं कि गलत हम बोल रहे हैं।
नहीं नहीं, क्या नाम आपका हुआ?
हमारा देवनाथ सिंह नाम है।
अच्छा ठीक है। यहाँ पे मौजूद हैं, उनके वंशज भी हैं, उनसे भी हम जानते हैं क्या कहते हैं वो। क्या कहेंगे आप?
हम नीलाम्बर पीताम्बर का वंशज
जी।
पिता श्री देवनाथ सिंह, उनका बेटा मैं हरिचरण सिंह।
जी।
और नीलाम्बर पीताम्बर इस ग्राम सनिया के रहने वाले थे और उन्होंने पूरे भारत में लोगों के गुलाम बना करके अंग्रेज़ लोग रखे थे। और हमारे नीलाम्बर पीताम्बर पूर्वज उनसे छुटकारा दिलवाए इस देश के लिए।
जी।
आज हम लोग यहाँ डूब क्षेत्र में सरकार ने पीछे यहाँ डूब क्षेत्र घोषित कर दी। आज हम लोग इस डूब क्षेत्र में किसी तरह अपने से जीवन कर रहे हैं, पोषण पालन कर रहे हैं। ना सरकार हम लोग का जान रहे हैं लेकिन मान नहीं रहे हैं। अगर सरकार यदि मान लेते तो वंशज के यहाँ देखते हुए कि क्या स्थिति में है, कैसे उन लोग रहते हैं। तो यहाँ देखिए रोड नहीं है, कुआँ नहीं है, पानी पीने के लिए कोई साधन नहीं है, चापाकल ये सब कुछ नहीं है।
कितना दूर से पानी लाना पड़ता है?
हम लोग यहाँ यहाँ से एक किलोमीटर दूरी से पानी ला करके नदी से पानी पीते हैं, खाना बनाते हैं।
और क्या व्यवस्था है?
और सरकार तरफ़ से कोई व्यवस्था नहीं है नहीं है,
कोई व्यवस्था नहीं है। बिजली नहीं पहुंची आपके यहाँ तक।
बिजली नहीं पहुँची है।
कैसे करते हैं आप लोग? कैसे रात को रोशनी लाते हैं?
ढिबरी जलाते हैं मिट्टी तेल से।
अच्छा। क्या अपील करना चाहेंगे आप सरकार से?
सरकार से मैं यही कहना चाहूँगा कि नीलाम्बर पीताम्बर अपने देश के लिए कुर्बान हो गए, शहीद हो गए।
जी।
आज उसका वंशज हम लोग बरकरार हैं।
जी।
तो आज हम लोग का यहाँ मूल व्यवस्था होना चाहिए, रोड, कुआँ, बिजली और हॉस्पिटल, स्कूल, ये हम लोग का चाहिए।
जब तक कोई सुविधा आप लोग को नहीं मिला है, सड़क की स्थिति वही है।
नहीं मिला है। हाँ।
चलिए और भी तो आपने सुना कि किस तरह से वंशज के जो परिजन हैं वो क्या कह रहे हैं। तो नीलांबर पीताम्बर के जो वंशज हैं यानी उनके परिजन किस रूप से अपने दुख प्रकट कर रहे हैं, यानी कह सकते हैं आपकी दुख व्यक्त कर रहे हैं कि अभी तक जो मान सम्मान मिलना चाहिए, जो सुविधाएं मिलनी चाहिए, नीलांबर पीताम्बर के हर घोषणाएं में नाम ली जाती है। सरकार के द्वारा बड़े-बड़े वादे भी किए जा किए जाते हैं कि नीलांबर पीताम्बर के गांव को आदर्श ग्राम बनाया जाएगा, लेकिन हकीकत कुछ और बयां कर रही है। ना यहाँ पे सड़क है, ना बिजली है, ना पानी है। ऐसे में और हम बात करते हैं, क्या कहेंगे आप?
हमारा नाम श्री मंगरू सिंह सनिया के रहने वाले हैं। मेरा यहाँ पर नीलाम्बर पीताम्बर के देवनाथ सिंह मामा लगते हैं, उसी बगल गिरी में हम हैं। जितना हम लोग का इधर है डूब क्षेत्र में घोषित कर दिया है, ये यहाँ डूब क्षेत्र घोषित किया है, तब से हम लोग को सर, सरकार जो है से कोई मैंने सुविधा नहीं दे रहा हम लोग का। हम लोग कोई तरह से पानी पी रहे हैं, हम लोग ढोड़ा नाला से पानी पी रहे हैं। और हम लोग ये समझिए कि खेती बाड़ी करके कैसो जी खा रहे हैं, नहीं तो सरकार तरफ से हम लोग कुछ सुविधा नहीं मिल रहा है यहाँ से, ना कुआँ, ना हॉस्पिटल, ना स्कूल, हम लोग को कोई सुविधा नहीं मिल रहा है। हम लोग कोई तरह से ये जी खा रहे हैं और हम लोग को डूबी डूब में घोषित कर दिया है। तो हम लोग को सरकार जो है से कि हम लोग को सरकार का मांग है कि हम लोग को ज़मीन हम लोग को दे देवे और हम लोग को जो है से पढ़ाई लिखाई की सुविधा, हॉस्पिटल, स्कूल सब सुविधा दे देवे। यही मेरा का नाम है,
चलिए, क्या नाम आपका बताया?
मंगरू सिंह।
ठीक है। आ, इनका कहना था कि आ, हमारे यहाँ कोई सुविधाएं नहीं है, यानी कि किसी का तबीयत ख़राब होती है, इस स्थिति बद से बदतर हो जाती है, यानी कि भंडरिया लेकर जाते तक रास्ते में ही कई लोगों ने दम अब तक तोड़ दिया है और अभी भी लोग डरे समय रहते हैं कि किसी का तबीयत ख़राब ना हो, यानी ऊपर वाले के भरोसे अभी भी यहाँ पे लोग हैं। जब उनकी स्वास्थ्य खराब होती है तो उस स्थिति में लोग यहाँ से लेकर भंडरिया तक नहीं पहुँच पाते हैं। न सड़क है, न बिजली है, न पानी है और न रहने के लिए मकान है। ऐसे में एक और हैं यहाँ पे वंशज हैं, उनके बात करते हैं। क्या नाम आपका? इधर आ जाइए जरा।
हमरा करमीन देवी करमीन देवी नाम बा।
हम्म? अच्छा, कौन थे आपके?
का हाँ।
नीलाम्बर पीताम्बर जी को जानते हैं आप? कौन थे?
कौन है वंशज उसके नहीं है।
हम्म। पानी कितना दूर से?
उका नदी ले एक किलोमीटर नानते भर के नानीला तो पिहिला खिनहर सिन्हर
हम्म। हम्म। मतलब?
मतलब का कदो भैंस का अड़िया हिट जाला तो खिनहर हो जाला।
अच्छा, गंदा हो जाता है।
हाँ तो उसने के नानीला पिहिला कुछ सरकार देवत है कुछ न देवत।
हम्म हम्म। हम्म। अच्छा।
सगरे कहाँ का बनत बा कहाँ का बनत बा ऐसने तो फोटो तीर के लेगिहन का करके लेगिहन सगरे बना देवलन।
हम्म हम्म।
अब यहाँ एकदम कुछ नहीं देवत।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो हमन ऐसे ही तो टाँड़ में बिगाल ही।
चलिए, आपने सुना कि किस तरह से आ, उनके वंशज अपनी बातों को रखे और बताए कि पानी भी जो लाते हैं उसमें गंदगी का अंबार होता है, यानी उसमें गाय भैंस भी पीती हैं, उसमें कचरा भी रहता है, लेकिन उसको छान कर, यानी छान कर ढोढ़े से पानी पीने को विवश हैं। ये कि जो नीलाम्बर पीताम्बर के वंशज हैं, अभी भी जो लोगों को लाभ मिलना चाहिए वो लाभ नहीं मिल पाया है, क्या कहेंगे आप?
इसी डूब क्षेत्र में नीलाम्बर पीताम्बर का वंशज हैं और उनके वंशज को आज तक किसी भी तरह का कोई लाभ नहीं मिला है।
जी। जी।
फर्स्ट में जब झारखंड राज्य अलग बना था, उस समय नीलांबर पीताम्बर के गांव का मिट्टी उठा करके झारखंड ले जाया गया था और वीर शहीद जो भी हैं झारखंड राज्य में, उनके स्मृति चिन्ह के रूप में झारखंड में स्थापित करने के लिए सबसे पहले उसी समय यहाँ का मिट्टी उठा करके लिया गया था। उसके बाद दोबारा फिर इनका स्मृति चिन्ह के रूप में अंडा महुआ में नीलांबर पीताम्बर का स्टेचू खड़ा किया गया। उस समय भी यहाँ के लोग अनोन थे, अनजान थे, अपने हक और हक और अधिकार के बारे में लोग नहीं समझ पाए। उस समय भी लोग स्वेच्छा से इसको राजी दे दिए। लेकिन फिलहाल 2019 में 2019 में नरेंद्र मोदी जब प्रधानमंत्री इस डैम का शिलान्यास किए ऑनलाइन, उसके जस्ट दूसरे दिन 6 तारीख को, 6 जनवरी को यहाँ पर नीलांबर पीताम्बर का स्टेचू का अनावरण किया गया, उद्घाटन किया गया मदगड़ी में। और यही कह करके कि नीलांबर पीताम्बर के वंशज को उस समय गढ़वा जिला का डीसी नेहा अरोड़ा हुआ करती थी और उन्हीं के माध्यम से और यहाँ का जो विधायक थे आलोक चौरसिया, इन्हीं लोगों के सहयोग से नीलांबर पीताम्बर का मिट्टी उठा करके मदगड़ी ले जा करके स्थापित कर दिया गया। इनके वंशज को यही लुभावना दिया गया था कि आपको ज़मीन पच पच एकड़ दिया जाएगा, बहुत सारे लाभ दिए जाएंगे चूँकि आप नीलांबर पीताम्बर के वंशज हैं। लेकिन आज तक कभी भी अभी तक इनको किसी भी तरह का कोई लाभ नहीं मिला। जब तक स्टैचू खड़ा नहीं हुआ, स्टैचू का फाइनल नहीं हो पाया, तब तक इनको खूब ले गया लोग, बैठा के गाड़ी में बैठा के ले जाते थे और नया नया कपड़ा लत्ता पहना देता था, छाता जूता जे दे देता था, बस यही उनको लाभ मिला। इसके अलावा और कोई भी लाभ नहीं मिला। हम इसके पहले भी जब नेहा अरोड़ा यहाँ का डीसी हुआ करती थी उस समय भी हम इस बात को उठाए थे, लेकिन वो आश्वासन दिए, आज भी हम लोग देने के लिए तैयार हैं। लेकिन हम आज समझते हैं कि डीसी का ट्रांसफ़र हुए दो साल तीन साल बीत गया, अभी तक कोई भी समस्या का समाधान उनका नहीं हुआ। इस तरह से उनके वंशज आज भी दर दर के ठोकरे खा रहे हैं, इनको किसी भी तरह का सुविधा नहीं मिला है।
सर, आदर्श ग्राम बनने की हर सरकार ये livelagatar आश्वासन देती है कि जहाँ पे शहीद नीलाम्बर पीताम्बर के हैं, चाहे कोई भी स्वतंत्रता सेनानी हो, उनके आदर्श ग्राम घोषित या फिर आदर्श ग्राम की तरह विकसित किया जाएगा। क्या लगता है आपको?
आदर्श ग्राम हम लोग अभी तक लड़ाई लड़ रहे हैं। डूब क्षेत्र संघर्ष समिति में तीन सात सौ अस्सी परिवार हैं और टोटल पंद्रह पंद्रह लाख रुपया के हिसाब से मात्र एक सौ सत्रह करोड़ रुपया होता है। सरकार आज तक व्यवस्था नहीं कर पाई। हम लोगों को यही दे करके उसके बाद में नए जगह में विस्थापित करके उसको आदर्श ग्राम घोषित करते, नीलांबर पीताम्बर सहित ग्राम घोषित करते और नीलांबर पीताम्बर का जो आवास होता है उसमें आवास में दो दो लाख सत्तर हज़ार रुपया अमाउंट होता है। वो सारा चीज़ हम लोग मांग कर रहे हैं, लेकिन अभी तक हम लोग किसी भी तरह का कोई मांग नहीं मिला है। और जब यहाँ पर एक सौ छिहत्तर पीएम आवास को हम लोग वापस वापस कराए, उतरे उसमें मात्र पीएम आवास में एक एक लाख तीस हज़ार केवल अमाउंट मिलता है। और पीएम आवास दे करके और चार चार डिसमिल ज़मीन गवर्नमेंट दे करके हम लोग को विस्थापित करना चाहते, चाहती थी, लेकिन हम लोग ये चीज़ लेने के लिए तैयार नहीं है। एक सौ छिहत्तर पीएम आवास को हम लोग वापस कराए हैं। जिस दिन हम लोग इससे यहाँ से विस्थापित करे होंगे, वहाँ ज़मीन हम लोग को सरकार दे और वहीं पर हम लोगों के लिए शहीद आवास बनाए और उसी को नीलांबर पीताम्बर शहीद आवास के साथ साथ आदर्श ग्राम घोषित करे। जो भी विकास का काम करना है उसी जगह करे।
सर, दो तीन दिन पहले नीलांबर पीताम्बर की जो वहाँ पे मूर्ति है वहाँ पे तोड़ दिया गया था सामाजिक तत्वों के द्वारा, क्या कहेंगे आप?
हम लोग डूब क्षेत्र संघर्ष समिति और हम लोग जो है नीलांबर पीताम्बर का क्षेत्रीय आदमी हैं। सनिया चेमो डूब क्षेत्र में ही आता है और हम लोगों के गांव का सटा हुआ है, इसलिए हम लोग जो है बहुत आदर के साथ नीलांबर पीताम्बर का और डैम का नाम भी हम लोग नीलांबर पीताम्बर रखने का ये जो है सरकार से मांग किए थे। और हमारे जानकारी के अनुसार नीलांबर पीताम्बर जलाशय परियोजना का नाम उत्तरी कोयल जलाशय परियोजना का नाम नीलांबर पीताम्बर नामकरण हो चुका है। अभी जो है दो तीन दिन पहले नीलांबर पीताम्बर का स्टेचू को जलाने का असामाजिक तत्व ने जो है दुस्साहस किया है, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और हम तो ये भी कहेंगे कि जब नीलांबर पीताम्बर को आप सनिया चेमो से उठा करके अंडा महुआ में स्थापित कर दिए तो उसकी सुरक्षा की गारंटी भी सरकार को होनी चाहिए थी, प्रशासन को होना चाहिए था। अपने क्षेत्र में हम लोग उसका सुरक्षा खुद कर लेते, यहाँ स्टैचू नहीं बना करके आप वहाँ बनाएं तो उसकी सुरक्षा का ख्याल भी हमको जिला प्रशासन को या पुलिस प्रशासन को करना चाहिए।
नहीं लगता है आपको कि आदर्श ग्राम भी नहीं बना, अब तक कोई सुविधा नहीं मिली, उल्टी जो है कि वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो मूर्ति जलाने यानी कि स्टैचू जलाने की कोशिश किया जाता है, क्या लगता है आपको?
हमारे क्षेत्र के जो नीलांबर पीताम्बर शहीद हैं, जो अंग्रेज से लड़ करके, अंग्रेज़ों से लड़ करके जो है ये जो है स्वतंत्रता सेनानी बने, शहीद हुए, आज उनकी मूर्ति को भी जलाने का प्रयास कर रहे हैं। ये बहुत दुर्भाग्य दुर्भाग्यपूर्ण है, ऐसा नहीं होना चाहिए किसी भी कीमत में। और हम लोग देखेंगे कि अंग्रेज़ों से लड़ाई लड़ करके स्वतंत्रता सेनानी सेनानियों का एक अलग आदर्श है और उनके साथ भी खिलवाड़ किया जा रहा है, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। और हम लोग इसको कड़े रूप से डूब क्षेत्र संघर्ष समिति इसको भारत जो है विरोध करता है।
Thank you. ऐसे में कह सकते हैं आप कि नीलांबर पीताम्बर जो वीर शहीद, जो कि स्वतंत्रता सेनानी यानी अंग्रेजों के साथ जो लड़ाई लड़े, उनकी अभी भी वंशजों का क्या हाल है ये आपने सुना। ऐसे में सरकार से ये लोगों का मांग है कि हर समुचित लाभ हम लोग को भी मिले, ताकि हम लोग देखते हैं कि अन्य लोगों को जो अन्य गांवों में यानी अन्य प्रखंडों में या फिर कह सकते हैं आप कि चेमो सन्याय छोड़ के बात करें तो हर जगह हर सुविधाएं लोगों को मिलती है। तो ऐसे में देखने वाली बात होगी कि इस खबर के बाद सरकार की नींद खुलती है या नहीं, ताकि जो नीलांबर पीताम्बर के वंशज को समुचित लाभ मिल सके। live लगातार गढ़वा से मैं अरुण।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।